Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ गेहूं के आटे का बहुत ही टेस्टी, healthy और चटपटा सा नाश्ता, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और इसे हम बिना ऑयल के बना के तैयार करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, साथ ही बेल आइकन पे ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरी वीडियो की मैसेज या फिर नोटिफिकेशन आपको ईज़िली मिल पाए। यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ली हुई है, उसमें एक चम्मच मैंने ऑयल ऐड किया हुआ है। इसके बाद ही मैंने इसमें अदरक, हरी मिर्च और लहसुन को ऐड किया है बारीक कट करके। और इसके बाद ही हम इसमें थोड़ा सा हींग ऐड करेंगे, क्योंकि हम यहाँ मटर का नाश्ता बना रहे हैं तो हमने थोड़ा सा इसमें हींग ऐड किया है। तो हल्का से इसे इस तरह से भून लेंगे। उसके बाद ही इसमें मैंने दो कप हरी मटर ऐड की हुई है। अगर आपको ताज़ी हरी मटर नहीं मिल रही है तो आप फ्रोज़न मटर भी ले सकते हैं। इसके बाद ही मैंने इसमें चौथाई चम्मच धनिया पाउडर, चौथाई चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और स्वाद अनुसार नमक ऐड किया हुआ है। इन सबको अच्छे से हम डाल करके मिला लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि मटर अच्छे से हमारी कुक हो जाए। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी इसमें ऐड किया है, चौथाई कप के करीब। और इसके बाद हम इसे ढक करके अच्छे से पका लेंगे। तो मटर कुक होने तक आप इसे अच्छे से पका लें। तो यहाँ पे देखिए पाँच से दस मिनट में ये अच्छे से हमारी मटर पक चुकी है। तो बस जब मटर पक जाएगी उसके बाद ही हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो मटर यहाँ पे अच्छी सी ठंडी भी हो गई है। मैं इसे ग्राइंडिंग जार में डाल रही हूँ। इस, इसके बाद ही हम इसे पल्स मोड पे चला करके इसका दरदरा सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। बहुत ज़्यादा इसे मिक्सी में नहीं चलाना है, नहीं तो ये बहुत ही बारीक हो जाएगा और चिपचिपा हो जाएगा। तो बस हल्का सा हमें इसे दरदरा करना है पल्स मोड पे चला करके। इस तरह से एक बाउल में इसे निकाल करके रख लेंगे। तो ये हमारी स्टफिंग रेडी हो गई है। इसके बाद ही हम इसका अब आटा लगाएंगे। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी गेहूं का आटा लिया हुआ है। साथ ही इसमें हम थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे और थोड़ी सी अजवाइन को हाथ पे इस तरह से क्रश करके डाल देंगे। इससे अजवाइन का टेस्ट अच्छा आएगा। और इसके बाद ही एक चम्मच यहाँ पे, आधा चम्मच या एक चम्मच के करीब हम यहाँ पे देसी घी ऐड कर देंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका सॉफ्ट आटा लगा लेंगे। तो पानी आप थोड़ा-थोड़ा डाल करके इसका सॉफ्ट आटा लगाएं। तो ये देखिए मैंने इस तरह से इसका आटा लगा करके तैयार कर लिया है। तो आटे को जितने अच्छे से आप मसलेंगे आपका पूड़ी, पराठा या रोटियां वगैरह जो भी हैं सब बहुत ही अच्छी बनती हैं। तो आटे को हमेशा अच्छे से मसल कर बनाना चाहिए। यहाँ पे आटा अच्छे से तैयार हो चुका है। मैं इसकी छोटी-छोटी लोइयाँ बना रही हूँ। इसके बाद ही हम एक लोई को उठा करके इसे इस तरह से बेल लेंगे। तो गोल शेप देते हुए इसे अच्छे से बेल लेंगे।
तो थोड़ा सा आटा लगा करके इसे आप गोल सा इस तरह से बेल लें। उसके बाद ही हम इसमें अपनी स्टफिंग ऐड करेंगे। तो दो से तीन चम्मच यहाँ पे स्टफिंग को ऐड कर देंगे और इसे इस तरह से मोड़ते हुए, जिस तरह से हम कचौड़ियाँ भरते हैं, बिल्कुल वैसे ही हमें करना है। तो इस तरह से हम इसे ऊपर का एक्स्ट्रा पार्ट निकाल देंगे जितना भी आटा है। तो इस तरह से घुमाते हुए हाथ से आप एक्स्ट्रा जितने आटा इसमें है उसे हम निकाल देंगे, नहीं तो वो बहुत ही मोटा हो जाएगा। और इसे वापस से इस तरह से दबाते हुए हमें चपटा कर देना है। तो ये देखिए इस तरह से हमारी ये कचौड़ी का शेप वाला नाश्ता बनके तैयार है। इसी तरह से हम बाकी भी बना करके तैयार कर लेंगे। तो बाकी जितनी भी हमारी इस तरह से लोइयाँ हैं इसे भी हम ऐसे ही स्टफिंग भर के तैयार कर लेंगे। यहाँ पे मैंने एक छलनी वाली प्लेट ली है, इसे हम हल्का सा ऑयल से ग्रीस कर लेंगे क्योंकि हम इसे भाप में पकाने जा रहे हैं ताकि ये प्लेट से चिपके नहीं। तो हल्का सा बस ऑयल से इसे हम हमें ग्रीस कर लेना है। और इसके बाद ही हमें अपनी सारी नाश्ते को इसमें ऐड करना है। तो इस प्लेट में इस तरह से आप रख दें। और इसके बाद ही यहाँ पे मैंने गैस पे पानी रख दिया था बॉयल होने के लिए। इसमें अच्छा सा बॉयल आ रहा है। इसके बाद इस प्लेट को इस पानी के ऊपर ही हमें रख देना है और इसे भाप में पंद्रह से बीस मिनट के लिए कुक करना है। तो पंद्रह से बीस मिनट यहाँ पे हो चुके हैं। देखिए कितने अच्छे से ये डन हो गया है, ये पूरी तरह से पक चुका है।
तो इसे हम ठंडा होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। ठंडा हो जाने के बाद ही हम इसे थोड़ा सा हम एक चम्मच ऑयल मैंने इस तवे पे डाला हुआ है, उसके बाद ही हम इसे थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। आप चाहें तो ऐसे भी इसे कोई भी चटनी या सॉस के साथ खा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं इसे थोड़ा सा फ्राई कर रही हूँ। बस एक चम्मच ऑयल डालेंगे तवे पे और इसे इस तरह से सेक लेंगे। तो दोनों तरफ से पलट करके इसे गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है।
तो इस तरह से आप जिस तरह इसमें मटर की स्टफिंग तैयार हुई है, आप चाहें तो इसे आलू की स्टफिंग से भी बना सकते हैं, उससे भी ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो शाम के नाश्ते में इसे एक बार ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you friends, thanks for watching.